अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है HBs antibody test। इस टेस्ट को anti hepatitis B surface antigen test भी कहा जाता है। वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना topic HBs antibody test। Dear viewers, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। सबसे पहले हम बात करेंगे कि HBs antibody क्या है। दरअसल में ये एंटीबॉडी मरीज़ के खून में बनती है दो से सोलह हफ्तों बाद, जब हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन बिल्कुल ख़त्म हो जाता है खून से और मरीज़ में जो एक्यूट हेपेटाइटिस का इन्फेक्शन होता है तो वो भी रिकवर हो जाता है। छः महीनों तक acute infection रहता है और अक्सर मरीज़ों में हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन खून से गायब हो जाता है और उसकी जगह एक एंटीबॉडी आ जाती है और इस एंटीबॉडी को कहा जाता है हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीबॉडी, जिसका टाइम है दो से सोलह हफ्ते का। उसके बाद ये खून में आ जाता है, जिससे हमें पता चलता है कि अभी जो मरीज़ है वो इम्यूनाइज हो गया है, उसमें इम्यूनिटी पैदा हो गई है, हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन चला गया है और ये मुकम्मल तौर पर इस इन्फेक्शन से रिकवर हो गया है। यानी जिन मरीज़ों के खून में hepatitis B surface antibody positive आती है तो इसका मतलब होता है कि ये बंदा पहले एक्सपोज हुआ था हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन को या फिर हेपेटाइटिस बी वायरस को, और ये इन्फेक्शन इसके जिस्म में अभी ख़त्म हो चुका है, खून से निकल चुका है, इसलिए अभी इम्यूनिटी के तौर पर इसके खून में जो एंटीबॉडी मौजूद है वो है हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीबॉडी। जिन लोगों के खून में हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीबॉडी आ जाती है तो इसका मतलब होता है कि ये लोग कुदरती तौर पर इम्यूनाइज हो गए हैं। इनके जिस्म में जो इम्यून सिस्टम था वो इतना मजबूत था, इतना स्ट्रॉन्ग था कि उसने हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन को शिकस्त दे दी है और उसके ख़िलाफ़ अभी इन लोगों के खून में HBs antibody आ गई है जो दिफा करेगी आने वाले वक्त में। अगर कभी हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन इनके खून में आएगा तो ये एंटीबॉडी उसको ख़त्म करेगी और इसके जिस्म को बचाएगी। इसके अलावा जो लोग वैक्सीनेशन करते हैं, वैक्सीन करते हैं, तो उस वैक्सीन की वजह से भी हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन के ख़िलाफ़ इन लोगों के जिस्म में जो एंटीबॉडी है हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीबॉडी तो ये बन जाती है और आने वाले वक्त में अगर कभी भी हेपेटाइटिस बी का वायरस या हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन आएगा तो ये हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीबॉडी उसके ख़िलाफ़ जिस्म का दिफा करेगी। अभी बात करते हैं कि HBs antibody की तशख़ीसी अहमियत क्या है।
तो इस टेस्ट की मदद से हम उन लोगों का पता लगा सकते हैं जो कुदरती तौर पर हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन से ठीक हो गए हैं, हेपेटाइटिस बी इन्फेक्शन से ठीक हो गए हैं और कुदरती तौर पर उनके जिस्म ने हेपेटाइटिस बी सरफेस antibody को बनाया है जो कि उनके खून में मौजूद है। इसके अलावा जो लोग वैक्सीनेशन कर देते हैं और तीन मुकम्मल डोजेज़ उसकी पूरी हो जाती हैं और उसका पता लगाया जाता है कि अभी देखा जाए कि इस वैक्सीनेशन की मदद से उनके जिस्म में हेपेटाइटिस बी सरफेस antibody बनी है या नहीं, जिसका मतलब होगा कि हाँ ये वैक्सीनेशन कामयाब है और इसने अपना काम कर दिखाया है। तो इस मकसद के लिए भी वैक्सीनेशन के बाद हेपेटाइटिस बी सरफेस antibody का टेस्ट किया जाता है और देखा जाता है कि हेपेटाइटिस बी वायरस के ख़िलाफ़ हमारे जिस्म ने वैक्सीनेशन की मदद से हेपेटाइटिस बी सरफेस antibody बनाई है या नहीं बनाई। तो इसलिए भी ये टेस्ट बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है। अभी बात करते हैं कि hepatitis B surface antibody test के लिए खून का नमूना किस बोतल में लिया जाता है। तो तीन से पाँच एम एल खून का नमूना लिया जाता है रेड टॉप ट्यूब में या फिर जेल वाली ट्यूब में। इसको हम सेंट्रीफ्यूज करेंगे। सेंट्रीफ्यूज करने के बाद सीरम को निकालेंगे और फिर इस सीरम को रैपिड टेस्ट कैसेट पर लगाया जाता है या फिर ELISA की किट भी इसके लिए अवेलेबल होती है और इसके अलावा और भी एडवांस टेक्निक्स जो हैं वो अवेलेबल हैं इस टेस्ट के लिए। तो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर हमारे पास इसके लिए रैपिड टेक्निक भी अवेलेबल है और इसके अलावा ELISA की किट भी हेपेटाइटिस बी सरफेस antibody के डिटेक्शन के लिए आती है। तो ये तरीके हैं जिसकी मदद से हम हेपेटाइटिस बी सरफेस antibody का पता लगा सकते हैं मरीज़ के खून में। अभी बात करते हैं कि Normal Range क्या होता है हेपेटाइटिस बी सरफेस antibody का मरीज़ के खून में या एक सेहतमंद बंदे के खून में जो वैक्सीनेटेड होता है, जिसे वैक्सीन हुआ होता है, या वो अगर हेपेटाइटिस बी के इन्फेक्शन से ठीक हो चुका होता है। तो जब हम टेस्ट करते हैं और इसका जब रैपिड टेस्ट करते हैं तो उसमें सिर्फ पॉजिटिव और नेगेटिव का रिजल्ट दिया जाता है। इस स्ट्रिप में आप देख सकते हैं ये रैपिड टेक्निक है, रैपिड आईसीटी की किट है और इसमें अगर दो लाइनें आती हैं तो हम कहते हैं कि hepatitis B surface antibody positive है। अगर एक लाइन कंट्रोल की आएगी तो हम कहेंगे कि ये टेस्ट नेगेटिव है, यानी इसके खून में हेपेटाइटिस बी सरफेस antibody मौजूद नहीं है, जिसका मतलब होगा कि इस बंदे ने वैक्सीन नहीं किया, ये ये या ये बंदा जो है ये नेचुरली या कुदरती तौर पर अभी तक ठीक नहीं हुआ हेपेटाइटिस बी इन्फेक्शन के ख़िलाफ़। इसके अलावा इसके लिए ELISA किट भी अवेलेबल है और ELISA किट में इसका जो Normal Range होता है वो होता है दस मिली इंटरनेशनल यूनिट पर एमएल से ज़्यादा, more than ten milli international unit per ml होना चाहिए, जिससे हमें पता चलेगा कि ये बंदा वाकई तौर पर इम्यूनाइज हो चुका है, वैक्सीनेशन के बाद इसके जिस्म में हेपेटाइटिस बी सरफेस antibody बन चुकी है और आने वाले वक्त में हेपेटाइटिस बी के ख़िलाफ़ इसके जिस्म में ये एंटीबॉडी मौजूद है जो इसका दिफा करेगी। तो ये आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर ELISA की किट ये अवेलेबल है और इसका Normal Range 10 milli international unit पर एमएल से ज़्यादा होना चाहिए। तो हम कहेंगे कि वैक्सीनेशन कामयाब हुई है या कुदरती तौर पर यह बंदा हेपेटाइटिस बी इन्फेक्शन के ख़िलाफ़ ठीक हो चुका है और एंटीबॉडी इसके खून में मौजूद है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।